MP में किसान कॉंग्रिस के अध्यक्ष दिनेश गुर्जर के कथित भूखे नंगे घर के बयान पर मुख्यमंतर शिवराज सिंग चोहान ने एक बार फिर निशाना साधा है मुख्यमंत्र शिवराज सिंग चोहान ने कॉंग्रिस के ऐसे बयानों को प्रदेश की जनता का अपमान बताया है देखें ये खास रिपोर्ट उप्चुनाव को लेकर मध्य प्रदेश में मचे सियासी घमसान के बीच विवादत बयानों का अमबार लग गया है ऐसे में कॉंग्रिस के निशाने पर खास तोर पर मुख्यमंत्र शिवराज सिंग चोहान है बुद्वार को सीएम शिवराज ने भूखे नंगे घर से और आक्टिंग करने जैसे बयानों पर कमलनात और कॉंग्रिस पर जम करने शाना साधा जल जीवन मिशन कारिक्रम के उपरांत पत्रकारों से चर्चा करते हुए उन्होंने कहा कि वह कभी मुझे नंगा कहते हैं कभी भूखा कहते हैं फिर हिसाब लगाते हैं कि उसके पास क्या क्या है ये प्रदेश की जनता का अपमान है कि एक्टर है कलाकार है कभी कहते नारियल लेकर भूखता है कभी कहते लेट जाता है अब क्या करूं और क्या ना करूं ये कमलनाजी बता दे मुझे लेट कुण कि बैठ हूं नंगा रहूं कि भूका रहूं कभी संपत्त्री किनाते हैं ये कांग्रेस की घटिया मान सकता है जो व्यक्तिकत घटिया आरोपोर्ट पर उतारू है नंगा भूखा कहना ये बास्तम मैं आम जनता ही के आप मान ले मैं तो पाँच बार बद्धिप्देश से सांसद रहा हूँ पाँच बार से विधाय कूँ चौथी बार मुख्य मंत्री हूँ क्या नंगा भूखा कहना उचित है क्या किसी का मजाक उडाना एक्टर है साहरुख खान को मात करता है कभी सल्मान खान को मैं मात कर देता हूँ कि ये भासा से रिठीक है कभी नारियली फोड़ता रहता हूँ हरे आज ही देख ले कांग्रेस ये करोना काल में एक सो साथ नलजल योजनाओ का हमने सला नयास किया अप पैसों के माद दिम्चु फ्री में नहीं कर रहा है वो क्या रहा है वैसी नारियल फोड़ रहा है आठ हजार करोर रुपे की और नलजल योजनाओ स्विक्रित की है शहजार के टेंडर हो गए ये फोकट में नहीं कर रहा है पैसे के इंतिजाम कर कर रहा है आपको बता दे कि उपचुनाव के प्रचार अभ्यान के तहत पूर्व मुक्यमंदरी कमलनाथ की मौजूदगी में एक चुनावी सभा को संबोधित करते हुए प्रदेश किसान कॉंग्रिस के नेता दनेश गुर्जर ने रविवार को कहा था कि कमलनाथ देश के दूसरे नंबर के उध्योगपती है जबकि शिवराज नंगे भूके घर से है इसके बाद से ही सियासत गर्माई हुई है ब्योरो रिपोर्ट, MP News, फोपाल